नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों hssc cet भर्ती से संबंधित अभी अभी एक और नई खबर आई है। आपका रिजल्ट है वो किस फॉर्मूले से आने वाला है, मैं आपको लाइव एग्जांपल के साथ बताऊंगा आपको कि किस तरीके से आपका रिजल्ट आएगा। तो पूरी वीडियो को ज़रूर देखें और आपको पता चल जाएगा कि ये रिज़ल्ट है क्या सही है या गलत है। और जहाँ तक मुझे लग रहा है कि ये रिज़ल्ट जिस तरीके से फॉर्मूला लगा रहे हैं सब कुछ किस्मत के भरोसे है। जैसा हरियाणा पुलिस में आपने देखा था, उसमें क्या था, मेहनत करने वाले बच्चे यानी कि जिनके सत्तर अस्सी नंबर थे वो रह गए थे, पचपन साठ वालों का हो गया था। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा फॉर्मूला और किस तरीके से फॉर्मूला लगा रहे हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, जितने भी साथी इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कौन सा फॉर्मूला लगाने वाले हैं अभी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको इस टाइप का एक फॉर्मूला मतलब देखने को मिलेगा। परसेंटाइल मेथड है वो इस टाइप का होता है, जैसे क्या है टोटल आपके कितने क्वेश्चन थे, मान लो फॉर एग्जांपल सौ क्वेश्चन थे, उसके बाद आपने कितने क्वेश्चन छोड़े, उसके बाद जो आपके है छोड़े हैं उसका नेगेटिव मार्किंग दिया जाएगा, इसमें मैंने वैसे बताया नहीं है। उसके बाद आपके वैलिड क्वेश्चन यानी कि अटैम्प्ट कितने किए थे, उसके बाद क्या है आपने कितने सही किए हैं, उसके बाद आपने कितने गलत किए हैं। यहाँ पे आपका जो है नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, इन चीज़ों का आप भूल जाइए, ये चीज़ें नहीं होगी। ये मैंने एक रेलवे से डाटा उठाया तो उस तरीके से डाटा उठेगा। उसके बाद मान लो फॉर एग्जांपल आपने छियालीस क्वेश्चन सही कर रखे हैं तो आपका स्कोर होना चाहिए था छियालीस, लेकिन यहाँ पे देखो कुछ और ही बन रहा है। परसेंटाइल स्कोर है वो कितना बन रहा है, इकहत्तर। ये भी नेगेटिव मार्किंग है, इसके साथ बन रहा है। अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती तो ये और भी ज़्यादा बनता, यानी कि जिस साथी ने छियालीस क्वेश्चन सही किए थे उसका स्कोर बन गया इकहत्तर बन गया। ये किस तरीके से किया है, कितने कैंडिडेट है उसमें अपीयर हुए हैं, कितने कैंडिडेट इसमें थे, इस तरीके से। अब मान लो फॉर एग्जांपल किसी ने सत्तर क्वेश्चन सही कर रखे होंगे तो उसका स्कोर हो सकता है अस्सी या पिचासी बन जाए। जो यहाँ पे आपको ये देखने को मिल रहा है, मैं दिखा देता हूँ आपको दोबारा से, जो आपको इकहत्तर पॉइंट छियासठ है वो छियालीस वाले को इतना मिल गया। अगर किसी साथी ने अस्सी कर रखे हैं तो हो सकता है उसको नब्बे या पचानवे मिल जाए। अब मान लो जिसने सबसे मैक्सिमम कर रखे हैं पिचासी है तो उसको हो सकता है नाइन्टी नाइन या हंड्रेड भी मिल जाए। और किसी किसी शिफ्ट में ऐसा भी होगा कि जिसने साठ कर रखे हैं उसको भी अस्सी मिल जाएंगे, और किसी शिफ्ट में ऐसा होगा कि सत्तर कर रखे हैं उसको भी अस्सी मिल जाए। तो कुछ इस टाइप का फॉर्मूला है जिसमें आपको देखने पे एक दो बार में तो समझ में भी नहीं आएगा। तो आपकी क्या राय है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्या ये सही है या गलत है। अपनी वीडियो यहाँ तक देखिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।